Welcome to Anurag academy SK sir. आज हम सभी लोग इस Anurag academy SK sir के चैनल में पढ़ने चल रहे हैं <clears throat> एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसमें हम लोग बातें करेंगे किसकी, placenta की। किसकी बातें करेंगे? placenta, जिसे हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, अपरा कहते हैं। तो आज हम लोग इसकी चर्चा करने चल रहे हैं। तब तक हम उम्मीद करते हैं कि स्टूडेंट्स आप सभी लोग जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मुस्कुराते होंगे। इसी मुस्कुराते हुए पल में हम लोग आज <clears throat> placenta अपरा के बारे में <clears throat> चर्चा करने चल रहे हैं। तो placenta कहाँ पाया जाता है इसके बारे में हम लोग सबसे पहले बातें कर लेते हैं। यह स्ट्रक्चर आप सभी लोग देखे भी होंगे, ठीक है। मैं एक बार फिर से इस स्ट्रक्चर को ड्रा कर देता हूँ और आप समझ लीजिए और आसानी से इस अपरा के बारे में जानकारी हो जाएगी। ये हमने बनाया था स्ट्रक्चर को, ये है झालर, ठीक है। और यहाँ क्या बनाया है, एक एक ओवरी। तो फीमेल बॉडी में कितनी ओवरी पाई जाती है? दो ओवरी पाई जाती है, एक लेफ्ट भाग में और एक राइट भाग में। और यहाँ पर ये जो लेयर होती है, इसी लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, इसका नाम है placenta. इसका नाम क्या है? placenta. और यही लेयर के यहाँ पर क्या होती है, एक लेयर पाई जाती है जिसका नाम है endometrium लेयर। कौन सी? endometrium लेयर पाई जाती है। <clears throat> इसी endometrium लेयर और इसी में क्या पाया जाता है, फोएटस पाया जाता है। दोनों को जोड़ने का कार्य कौन करता है? placenta करता है। दोनों को जोड़ने का कार्य कौन करता है? placenta करता है। और इसी, इसी गर्भाशय के अंदर क्या पाया जाता है, जब जाइगोट बनता है, बच्चा बनता है, कहाँ बनता है? इस गर्भाशय के अंदर। इसका नाम क्या है? यूट्रस है, ठीक है। तो यूट्रस, ठीक है, इसका नाम क्या है? यूट्रस है। और इसी गर्भाशय में क्या बनता है? बच्चा बनता है। तो बच्चे को पोषण प्रदान करने का कार्य, कौन सा कार्य? पोषण प्रदान करने का कार्य, श्वसन प्रदान करने का कार्य, ठीक है, और उत्सर्जन प्रदान करने का कार्य कौन करता है? यही placenta लेयर करती है। कौन करती है? यही placenta लेयर करती है। इसी के बारे में आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं। तो चलिए हम लोग आगे अपने टॉपिक्स पर चलते हैं, ठीक है। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, हम लोग जो टॉपिक्स पढ़ने चल रहे हैं किसके बारे में? placenta के बारे में। placenta देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, placenta is connection between endometrium wall of uterus and foetus. कह रहा है कि ये जो placenta होता है ये endometrium और यूट्रस और फोएटस के बीच में कनेक्शन का कार्य करता है, माने तीनों को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। कौन कार्य करता है? placenta. इससे Nutrition, respiration, excretion. Nutrition means पोषण होता है, रेस्पायरेशन श्वसन, एक्सक्रीशन उत्सर्जन और डिफेंस होता है। किसको होता है? इस गर्भाशय में बने हुए बच्चे को। गर्भाशय में बने हुए बच्चे को श्वसन, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन और डिफेंस करने का कार्य कौन करता है? placenta करता है। इस placenta को एक टेम्प्रोरी इंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। कौन सी gland? Endocrine gland. Endocrine gland को हम लोग अंतःस्रावी ग्रंथ कहते हैं हिंदी में। क्या कहते हैं? अंतःस्रावी ग्रंथ। लेकिन ये जो ग्रंथ होती है टेम्प्रोरी होती है, माने कि कुछ समय के लिए बनती है, उसके बाद ये समाप्त हो जाती है। बनती कब है? जब गर्भाशय के अंदर बच्चा बन जाता है तो बच्चे के बनते ही ये placenta लेयर दीवारों में क्या कर जाती है? बन जाती है। और ये क्या करती है? अंतःस्रावी ग्रंथ का कार्य करती है, जिसे हमने इंडोक्राइन ग्लैंड कहा। जब इंडोक्राइन ग्लैंड अंतःस्रावी ग्रंथ का कार्य करती है तो इससे हार्मोन्स निकलते हैं। उस हार्मोन्स को हमने एक ट्रिक के माध्यम से दिखाया है। ये ट्रिक हमारा क्या है, देखिए लिखा हुआ parle g। कौन सा? parle g। parle g hormones का नाम नहीं है, ये parle g क्या है? ट्रिक है। माने placenta से parle g hormones निकलता है। कौन सा हार्मोन्स निकलता है? placenta से parle g hormones निकलता है। ठीक है, कौन सा हार्मोन्स? parle g hormones कहाँ से निकलता है? placenta से। इसमें आप पी मतलब समझ रहे होंगे progestron, are मतलब क्या? relaxin, एल मतलब lactogenic hormones, E means estrogen hormones, G means gonadotropin hormones. ठीक है, ये पांच हार्मोन्स कहाँ से निकलते हैं? placenta से निकलते हैं। आज हम लोग इन्हीं की चर्चा करने वाले हैं, तो चलिए सभी लोग देखिएगा। नंबर फर्स्ट हार्मोन्स कौन सा है? progestron HORMONES. इस progestron HORMONES को प्रेगनेंसी हार्मोन्स कहते हैं। कौन सा हार्मोन्स कहते हैं? प्रेगनेंसी हार्मोन्स कहते हैं, क्योंकि यह progestron हार्मोन्स प्रेगनेंसी को नौ माह के लिए रोक देता है। कब रोक देता है? जब गर्भाशय, गर्भाशय के अंदर जैसे ही बच्चा बनेगा ये progestron हार्मोन्स निकलता है और इस प्रेगनेंसी को नौ माह के लिए रोक देता है। ठीक है, इसलिए इस हार्मोन्स को एंटी एब्जॉर्प्शन हार्मोन्स भी कहते हैं। एंटी एब्जॉर्प्शन हार्मोन्स क्यों कहते हैं भाई? क्योंकि यह प्रेगनेंसी को नौ माह के लिए रोक देता है, इसलिए इसे एंटी एब्जॉर्प्शन हार्मोन्स भी कहते हैं। और यह जो यूट्रस ये गर्भाशय की जो वाल है, इसी वाल में क्या करता है, एक्स्ट्रा ग्लूकोज भर देता है। क्या भर देता है? एक्स्ट्रा ग्लूकोज भर देता है, जिससे बच्चे को क्या मिलने लगता है, पोषण मिलने लगता है। और इसके अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ा देता है। किसको? ब्लड सप्लाई को बढ़ा देता है। इसके साथ ही साथ ऑक्सीजन दर भी बढ़ जाती है। अब स्वाभाविक बात है कि भाई जब ब्लड सप्लाई बढ़ेगी, माने ब्लड तेज चलेगा, तो ऑक्सीजन जल्दी जल्दी पहुंचेगी, तो ऑक्सीजन की दर भी क्या कर जाती है, बढ़ जाती है। ठीक है, यह कार्य कौन करता है? Progesterone hormones. Progesterone hormones pregnancy hormones कहलाता है, क्योंकि यह नौ माह के लिए प्रेगनेंसी को रोक देता है, इसलिए इसे एंटी एब्जॉर्प्शन हार्मोन्स कहते हैं। और यह यूट्रस की वाल में एक्स्ट्रा ग्लूकोज को भर देता है और ब्लड सप्लाई और ऑक्सीजन दर को बढ़ा देता है। ठीक है, कौन बढ़ा देता है? progestron हार्मोन्स बढ़ा देता है। ठीक है, अब हम लोग बातें करेंगे किसकी? अब हम लोग बातें करेंगे हार्मोन्स relaxin की। बात हम लोग किसकी करने चल रहे हैं? Relaxin hormones. Relaxin hormones क्या करता है भाई? या ध्यान दीजिए, फीमेल बॉडी में जैसे गर्भाशय होता है, जो vegina पोर होता है, यहीं पर एक मसल्स पाई जाती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्यूबिक सिम्बियासिस मसल। ठीक है, प्यूबिक सिम्बियासिस मसल। और यही relaxin हार्मोन्स प्रेगनेंसी के दौरान जब क्या होता है, बच्चे का जन्म होने वाला होता है, नौ माह के बाद ये relaxin हार्मोन्स इस प्यूबिक सिम्बियासिस वाल को लूज कर देता है। कौन हार्मोन्स लूज करता है? तो relaxin हार्मोन्स लूज करता है, जिसके कारण बच्चे के जन्म में आसानी हो जाती है और बच्चा आसानी से पैदा हो जाता है। ठीक है, तो आप देख लिए relaxin हार्मोन्स की बातें। अब बात हम लोग करेंगे लैक्टोजेनिक हार्मोन्स। लैक्टोजेनिक हार्मोन्स का कोई विशेष कार्य नहीं होता है। तब हम लोग किसकी बात करेंगे? Oestrogen hormones. Oestrogen hormones female body में निकलता है। इस oestrogen हार्मोन्स को क्या कहते हैं? ब्यूटी हार्मोन्स कहते हैं। कौन सा हार्मोन्स? ब्यूटी हार्मोन्स कहते हैं। यह हार्मोन्स जब फीमेल बॉडी में निकलता है तो उसकी सुंदरता बढ़ जाती है, आवाज़ पतली हो जाती है और तमाम सेकेंडरी सेक्स आर्गन का विकास हो जाता है, जैसे स्तन का विकास होने लगता है। ठीक है, बॉडी में परिवर्तन आ जाते हैं। ठीक है, तमाम ऐसे परिवर्तन देखने को मिलते हैं किसके द्वारा?
oestrogen HORMONES के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा? oestrogen HORMONES के द्वारा, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, प्रेगनेंसी के तीन माह बाद, जैसे ही अब माने हमने गर्भाशय में क्या हुआ, बच्चा तो बन गया, इसके तीन माह बाद, कितने माह बाद? तीन माह बाद क्या होता है, इसके अंदर कार्पस ल्यूटियम जो बनी होती है वह डिजनरेट कर जाती है और फंक्शन किससे स्टार्ट हो जाता है? placenta से स्टार्ट हो जाता है। कहाँ से? placenta से स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है यदि चार माह के बाद फीमेल बॉडी की ओवरी जो थी, ओवरी को काट कर निकाल लिया जाए तो बच्चे पर क्या असर पड़ेगा? तो बच्चे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बच्चा क्या होगा? नॉर्मल पैदा होगा। अब हम लोग बात करते हैं गोनाडोट्रोपिन हार्मोन्स, और यहीं से क्या होता है, HCG HORMONES निकलता है। इसकी बातें हम लोग करने चले हैं। तो ये देखिए, placenta से HCG HORMONES निकलते हैं। कौन सा हार्मोन्स? HCG HORMONES, जिसे ह्यूमन कोरियानिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन्स कहते हैं। यह हार्मोन्स प्रेगनेंसी में एम्ब्रियो के ग्रोथ और डेवलपमेंट में सहायक होता है। क्या होता है? प्रेगनेंसी के एम्ब्रियो के ग्रोथ में और डेवलपमेंट में क्या होता है? सहायक होता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि तीसरे सप्ताह में इक्कीसवें दिन के बाद HCG hormones pregnancy human female के यूरिन माने मूत्र में उपस्थित हो जाता है। जैसे जाइगोट बनने के इक्कीसवें दिन या HCG HORMONES निकलता है, और यह हार्मोन्स करता क्या है? यह हार्मोन्स इक्कीसवें दिन फीमेल बॉडी के मूत्र में उपस्थित हो जाता है। कहाँ? मूत्र में उपस्थित हो जाता है। इसी से इसे प्रेगनेंसी टेस्ट किया जाता है और बता दिया जाता है कि भ्रूण बच्चा में बना है या नहीं बना है। तो आप जानते ही होंगे मार्केट में क्या आता है, एक प्रेगा न्यूज करके एक किट आती है। क्या आती है? किट आती है। और इक्कीसवें दिन फीमेल बॉडी का मूत्र को ले करके इसी किट में जो छिद्र बना है इसमें दो तीन बूंद डाल देते हैं। इसके बाद यदि यहाँ एक रेड लाइन आती है तो समझ जाइए कि बच्चे का निर्माण नहीं हुआ है। यदि दो रेड लाइन आती है तो प्रेगनेंसी में बच्चे का निर्माण हो गया है। क्या हो गया? प्रेगनेंसी में बच्चे का निर्माण हो गया है। तो ये क्या करता है? यही HCG hormones pregnancy test करने का कार्य करता है। ठीक है, तो आप इसे भी समझ गए, इसे प्रेगनेंसी टेस्ट हार्मोन्स भी कहते हैं। प्रेगनेंसी टेस्ट हार्मोन्स किसे कहते हैं? तो किसको कहते हैं? HCG को, जिसे हम लोग ह्यूमन कोरियानिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन्स कहते हैं। इसी को प्रेगनेंसी टेस्ट हार्मोन्स कहते हैं, जिससे प्रेगनेंसी टेस्ट किया जाता है।
ठीक है, तो अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा TESTIES की। TESTIES क्या है भाई? लगभग 10 से 11 साल तक की अवस्था में TESTIES इनएक्टिव रहता है, माने यह अपना कार्य नहीं करता है। लेकिन 10-11 साल के बाद, 10-11 साल के बाद क्या होता है भाई? पिट्यूटरी के एफ एस एच और एल एच हार्मोन्स के प्रभाव से TESTIES एक्टिव हो जाता है। एफ एस एच और एल एच हार्मोन्स का स्रावण कहाँ से होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। और यह 11 साल के बाद 13 साल से 15 साल के बीच में यह हार्मोन्स क्या हो जाता है? एक्टिव हो जाता है। और फीमेल बॉडी में जो TESTIES है, TESTIES भी सक्रिय होकर के कार्य करने लगता है। और इसमें लीडिंग सेल से, लीडिंग सेल से क्या निकलता है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स निकलता है। लीडिंग सेल से क्या निकलता है? लीडिंग सेल से ध्यान दीजिए, देखिएगा, लीडिंग सेल से ना पिट्यूटरी के F S H L H hormones के प्रभाव से TESTIES एक्टिव हो जाता है और इसके लीडिंग सेल से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स का स्रावण होने लगता है। इसे मेल हार्मोन्स या एंड्रोजन हार्मोन्स कहते हैं। या लड़कों में, या लड़कों में मेल करेक्टर का डेवलपमेंट करता है। किसका? मेल करेक्टर का, जिससे पेनिस का निर्माण होने लगता है। और बच्चों में क्या हो जाता है? बच्चों में आप देखे होंगे लड़कों में क्या होता है, आवाज़ मोटी हो जाती है। इसके साथ ही साथ इनके चेहरे पर क्या हो जाते हैं भाई, चेहरे पर मुहासे छोटे-छोटे दाने आने लगते हैं। ये क्रिया किसके द्वारा होती है? तो टेस्टोस्टेरोन या एंड्रोजन हार्मोन्स के कारण होती है। ठीक है, फीमेल मेल बॉडी में जो परिवर्तन पाया जाता है वो किसके द्वारा? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स के द्वारा होता है। तो हम लोग कल फिर मिलेंगे। मैं आपको बता दूं, यहाँ से Anurag academy SK sir channel से शाम 8 पीएम पर बायोलॉजी की लाइव क्लास चलाई जाती है। ठीक है, और साथ ही साथ 8:40 पीएम पर केमिस्ट्री की क्लास चलाई जाती है, केमिस्ट्री की लाइव क्लास चलती है। जितने भी स्टूडेंट्स इस पर जुड़ना चाहते हैं, शाम 8 बजे और आठ बज के चालीस मिनट पर जुड़ करके बायोलॉजी और केमिस्ट्री की क्लास को पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम आपको बता दें कि यदि आप Anurag academy SK sir channel पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना ना भूलिए। इसी के साथ हम आप सभी से विदा लेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मुस्कुराते होंगे। इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।